अयोध्या में विवादित ढांचा ढहाए जाने के आपराधिक मामले में सीबीआई की विशेष अदालत ने पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह को समन जारी किया है। विशेष न्यायाधीश अयोध्या प्रकरण सुरेंद्र कुमार यादव ने आगामी 27 सितंबर को कल्याण सिंह को बतौर अभियुक्त अदालत में पेश करने का निर्देश जांच एजेंसी को दिया है। आज़ादी के बाद से ही उपेक्षा का दंश झेलने वाले वनटांगिया गांव पर सांसद रवि किशन भी मेहरबान हो गए हैं। वनटांगिया के सहभोज कार्यक्रम में पहुंचे रवि किशन ने न केवल युवाओं को खेल किट और सामग्री बांटी, बल्कि ग्रामीणों की मांग पर इस गांव को गोद लेने का भी ऐलान कर दिया। सांसद ने कहा कि आज से मैं इस गांव को गोद लेता हूं, ये गांव अब मेरा गांव है। मिर्जापुर में इस समय गंगा के खतरे के निशान से काफी ऊपर बह रही है। क्या शहर क्या गांव, सैकड़ों घरों में बाढ़ का पानी घुस चुका है। लोग घरों की छतों पर शरण लेने को मजबूर हैं। वहीं बाढ़ की वजह से मिर्जापुर प्रयागराज हाईवे पर पानी भरने की वजह से भारी वाहन और गाड़ियों के लिए आवागमन पर रोक लगा दी गई है। बाढ़ पीड़ितों के लिए अब सड़क पर और खेत में नाव ही एकमात्र सहारा है। हमीरपुर में राहत सामग्री के नाम पर बाढ़ पीड़ितों को सड़े आलू बांट दिए गए। दरअसल बाढ़ राहत शिविरों में किस तरह की राहत दी जा रही है, इसका जायजा लिया गया तो यहाँ की तस्वीरें चौंकाने वाली थीं। यहाँ डिग्री कॉलेज में बने राहत शिविर में लोगों को जो खाद्य सामग्री दी जा रही है वो बेहद खराब है। यहाँ बाढ़ पीड़ितों को जो आलू बांटे गए वो सड़े हुए निकले और अगर धोखे से किसी ने इसको खा लिया तो उसका बीमार होना तय है। Uttar Pradesh में गांधी जयंती और विधानसभा उपचुनाव को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने यूपी के सभी सांसदों और पार्टी के वरिष्ठ नेता के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की। इस कॉन्फ्रेंस में सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव मौर्य शामिल हुए। 2 से 30 अक्टूबर तक बीजेपी के सभी सांसद और विधायक अपने क्षेत्रों में 150 किलोमीटर की पदयात्रा निकालेंगे और केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को जनता के समक्ष लाएंगे। यानी अब भाजपा अपने मुद्दों और सरकार की उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच उतरने जा रही है।